स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Junaid Vlogs में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं देश के अलग अलग शहरों में चार नई vande bharat express चलाई जाएगी। हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इन चारों नई vande bharat express को जल्द ही हरी झंडी दिखाने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं इस लिस्ट में पहली vande bharat express के बारे में। तो इस लिस्ट में पहले नंबर पर है टाटा नगर से पटना के दरमियान में चलाई जाएगी new vande bharat express. Tata Nagar से पटना की दूरी चार सौ छियानवे किलोमीटर की है। इसमें दूसरी ट्रेनें 10 घंटे 40 मिनट का समय लगाती है। वहीं पर vande bharat express चलाई जाएगी तो ये दूरी महज 9 घंटे में पूरी की जाएगी। बात करें इसके रूट की, टाटा नगर से निकलने के बाद ये ट्रेन पुरुलिया, आसनसोल, माधवपुर, जसदी के रास्ते ये ट्रेन पटना रेलवे स्टेशन पहुंच जाएगी। ये ट्रेन हफ्ते में छः दिन चलाई जाएगी और एक दिन इस ट्रेन का मेंटेनेंस किया जाएगा। टाटा नगर से पटना के दरमियान में आठ कोचेज़ की मिनी vande bharat express चलाई जाएगी। तो चलिए बात करते हैं अगली vande bharat express के बारे में। तो इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर है टाटा नगर से ब्रह्मपुर के दरमियान में चलाई जाएगी नई vande bharat express. टाटा नगर से ब्रह्मपुर की दूरी पाँच सौ नब्बे किलोमीटर की है। इसमें दूसरी ट्रेनें 10 से 12 घंटे का समय लगाती है। वहीं पर vande bharat express चलाई जाएगी तो ये दूरी महज 9 घंटे में पूरी की जाएंगी। बात करें इसके रूट की, टाटा नगर से निकलने के बाद ये ट्रेन चाईबासा, कटक, भुवनेश्वर, बुलगांव, चित्रपुर होते हुए ये ट्रेन ब्रह्मपुर रेलवे स्टेशन पहुंच जाएगी। ये ट्रेन हफ्ते में छः दिन चलाई जाएगी और एक दिन इस ट्रेन का मेंटेनेंस किया जाएगा। बिना देरी करे बात करते हैं अगली vande bharat express के बारे में। तो इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर है देवघर से बनारस के दरमियान में चलाई जाएगी vande bharat express. देवघर से बनारस की दूरी 455 किलोमीटर की है। इसमें दूसरी ट्रेनें 10 से 11 घंटे का समय लगाती है। वहीं पर vande bharat express चलाई जाएगी तो ये दूरी महज 8 घंटे में पूरी की जाएंगी। बात करें इसके रूट की, जसदी, मोकामा, पटना, दानापुर, दीनदयाल उपाध्याय के रास्ते ये ट्रेन बनारस रेलवे स्टेशन पहुंच जाएगी। ये ट्रेन हफ्ते में छः दिन चलाई जाएगी और एक दिन इस ट्रेन का मेंटेनेंस किया जाएगा। देवघर से बनारस के दरमियान में आठ कोचेस की vande bharat express चलाई जा सकती है। चलिए बात करते हैं अगली vande bharat express के बारे में। तो इस लिस्ट में सबसे आखिर में और चौथे नंबर पर है आगरा कैंट से वाराणसी के दरमियान में चलाई जाएगी new vande bharat express. Agra cantt से वाराणसी की दूरी छः सौ इकहत्तर किलोमीटर की है। इसमें दूसरी ट्रेनें 12 से 14 घंटे का समय लगाती है। वहीं पर vande bharat express चलाई जाएगी तो ये दूरी महज 9 घंटे में पूरी की जाएंगी। बात करें इसके रूट की, तो आगरा कैंट से निकलने के बाद ये ट्रेन तंदला, इटावा, कानपुर सेंट्रल, प्रयागराज के रास्ते ये ट्रेन वाराणसी रेलवे स्टेशन पहुंच जाएगी। ये ट्रेन हफ्ते में छः दिन चलाई जाएगी और एक दिन इस ट्रेन का मेंटेनेंस किया जाएगा। मिली हुई जानकारी के मुताबिक आगरा कैंट से वाराणसी के दरमियान में 16 कोचेस की vande bharat express चलाई जा सकती है और इसी के साथ में हो सकता है 10 सितंबर 2024।
24 को इस ट्रेन का हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के हाथ से हरी झंडी दिखाकर इसका इनॉग्रेशन भी किया जा सकता है। तो ये थी आप लोगों के लिए अपकमिंग चार नई vande bharat express का इनॉग्रेशन किया जाएगा उसको लेकर इन्फॉर्मेशन। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Junaid Vlogs को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। आपके लाइक और सब्सक्राइब करने से मुझे और मोटिवेशन मिलता है न्यू वीडियोज़ बनाने का। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।